नमस्कार साथियों, तो आज है ट्वेंटी फर्स्ट मई 2024। बाजार में आज थोड़ा सा रिकवरी देखने को मिला, जहां पे निफ्टी 50 क्लोजिंग दिया बाईस हजार पाँच सौ उनतीस पॉइंट पे, लगभग 0.12% तेजी के साथ। अब देखिए, हो सकता है कि आज बाजार में कोई बहुत बड़ा तेजी नहीं था, बट आज का क्लोजिंग बहुत महत्वपूर्ण है, because 22,500 को ऊपर सस्टेन करना था निफ्टी को। और आज कहीं ना कहीं खास करके सेकेंड हाफ में, जैसे कि आप देख सकते हो, फर्स्ट हाफ तो थोड़ा सा कमजोर था, ऑलमोस्ट हमने देखा था कल रात में जो हम लोग थोड़ा डिस्कस भी किए थे कि अगर नीचे सडनली गिरावट होता है तो लगभग 22,450 के आसपास सपोर्ट मिल सकता है। तो आज उसी लेवल पे फर्स्ट हाफ में हमने देखा फुल सपोर्ट मिल गया। सेकेंड हाफ आते आते दोस्तों आज एकदम से रिकवरी शुरू हुआ और फुल स्टेबिलिटी के साथ निफ्टी 50 जो है 22,500 को ट्रेड भी किया। तो भले ही देखिए आज बाजार में कोई बहुत बड़ा तेजी नहीं था, बट आज का क्लोजिंग बहुत इंपॉर्टेंट था, क्योंकि 22,500 के ऊपर अगर सस्टेन कर गया फर्दर यहाँ से ऊपर की तरफ मूव करेगा। क्लियर हो चुका है। अब देखिए आज बैंक निफ्टी का भी सपोर्ट नहीं मिला मार्केट को, ध्यान से देखिए आज निफ्टी 50 में जो मेनली तेजी हुआ वो बाकी सेक्टर से मिला, क्योंकि बैंक निफ्टी इसका वेटेज बहुत ज़्यादा है। बैंक निफ्टी आज हमने देखा ऑलमोस्ट 90% टाइम नेगेटिव में था और नेगेटिव में क्लोजिंग दिया, और ये क्लोजिंग मैं बोलूँगा बहुत इंपॉर्टेंट है मार्केट के लिए। अब देखिए भले ही आज बाजार में कोई बहुत बड़ा तेजी नहीं था, निफ्टी फिफ्टी थोड़ा स्टेबल हो गया बाईस हज़ार पाँच सौ पर, बट हो सकता है कि आपका पोर्टफोलियो आज बहुत बढ़िया से मूव किया, और इसके पीछे मेन रीज़न है आज बहुत सारे पीएसयू सेक्टर की कंपनीज की शेयर में एकदम से शूटअप हुआ। कोई कोई शेयर 15% जंप किया, कोई शेयर 10%, तो कोई शेयर 5%, कोई शेयर 20% तक भी हमें जंप देखने को मिला। ऐसे ही दोस्तों दो इंपॉर्टेंट कंपनी की शेयर के बारे में हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में, बट आपको एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा दोस्तों, आज रात की जो 10:30 की वीडियो आएगा जिसमें हम नेक्स्ट डे मार्केट प्रेडिक्शन की पार्ट कवर करते हैं, साथ में पूरे दिन की जो लेटेस्ट अपडेट उसको मिस मत करना। सो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। दोस्तों आप अगर इस चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो आपको बहुत अच्छे से याद होगा जिस दिन NHPC की रिजल्ट आउट हुआ था ना, आपके शुक्रवार के दिन बाजार क्लोज हो जाने के बाद, मैं आपको बार बार एक बात कहा था कि देखिए सेल मत करना, चाहे आप लॉस में हो प्रॉफिट में हो, सेल मत करना। और आज देखिए आप सोचिए जस्ट जो लोग सेल करके निकल गया मेरे कहने के बावजूद भी आज कितना रिग्रेट कर रहा है। आप देखिए कितना रिग्रेट कर रहा है। अब देखिए भले ही कंपनी की रिजल्ट खराब था, बट बहुत सारे सेगमेंट पे ना कंपनी इस बार बहुत बेहतरीन भी काम किया था, जैसे कि एबिटा, जैसे कि कंपनी की एक्सपेंसेस को कंट्रोल रखना, जिसके चलते कंपनी की मार्जिन इंप्रूव हुआ। और मेन रीज़न यह है कि सामने इलेक्शन की रिजल्ट, और इलेक्शन की रिजल्ट जैसे जैसे नज़दीक आता जा रहा है पीएसयू सेक्टर में आपको एक मोमेंटम जनरेट होता हुआ नजर आ रहा है। और ये मेन रीज़न आप देख सकते हो आज की डेट पे फर्स्ट हाफ में, मतलब शुरू में तो थोड़ा हमने देख रहा था कि लगभग ninety one, सॉरी, 99, 98 के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा था। एकदम से जब ब्रेकआउट दिया सीधा सीधा आप देखिए पूरा सेकंड हाफ 102, 103, कभी 104 तक भी पहुंच गया था। अब क्या होगा आपको मालूम है, शेयर में सीधा न्यू हाई टच करेगा, जो इसका प्रीवियस हाई था मतलब 112 के आसपास, उसको भी बहुत जल्द ब्रेक करेगा और ऊपर जाके बहुत इस बार अगर तेजी हुआ ना सीधा शेयर अभी यहाँ पे नहीं रुका, सीधा डेढ़ सौ, सीधा डेढ़ सौ पार होगा, ठीक है। जिस वजह से आपको मैं बार बार इसके पहले भी अलर्ट किया था कि देखिए सेल मत करना, कुछ भी हो जाए सेल मत करना, क्योंकि देखिए मैं अक्सर कमेंट पढ़ता रहता हूँ कि बहुत लोग बोले कि सर मैं तो सेल करके निकल गया 98 पे। अब देखिए अब यहाँ पे रिग्रेट कीजिए, अब ऐसे रिग्रेट करने का कोई फायदा नहीं है, सीधी सी बात। सेम चीज़ हमें देखने को मिला SJVN, एक और पावर जनरेशन कंपनी, ये शेयर भी हमने देखा था लास्ट कुछ टाइम से थोड़ा सा स्ट्रगल कर रहा था 140 135 के आसपास। मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ, ये देखिए शेयर बीच में 140 के आसपास पहुंच गया था अप्रैल की आखिरी हफ्तों पे, 137 138 के आसपास यहाँ पे बार बार यहाँ पे रेजिस्टेंस मिला। आज की डेट में सीधा ब्रेकआउट हुआ और सीधा देखिए शूट अप दस परसेंट ऊपर तेजी। आप देख लीजिए आरवीएनएल को देख लीजिए, आज आईआरएफसी के अंदर भी तेजी था, है ना। तो देखिए जैसे जैसे मैं बार बार बोल रहा हूँ कि देखिए सेल मत करना, because election की रिजल्ट इस बार बहुत कुछ इंपैक्ट डाल सकता है, खास करके पीएसयू सेक्टर की शेयर्स के ऊपर, ठीक है। तो जिस वजह से मैं बोलूँगा अभी जो हो रहा है बस देखते जाइए। तो क्या आपको इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए नहीं करना चाहिए उसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। पहले चलिए फटाफट हम कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स एंड न्यूज़ को कवर कर लेते हैं। तो दोस्तों देखिए NHPC के अंदर जैसे ही ब्रेकआउट हुआ, अब देखिए जैसे ही ब्रेकआउट होता है ना, कोई अच्छी चीज़ होता है, सारे एकदम कूद पड़ते हैं, सारे ब्रोकरेज कूद पड़ते हैं। और मैं आपको देखिए कब से बोल रहा हूँ, जब शेयर चल रहा था सत्तर पचहत्तर के आसपास, मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ, आज से ज़्यादा पुरानी बात नहीं है, कुछ महीने पहले की बात है। देखिए शेयर आपको मिल रहा था, ये देखिए सेवेंटी एट, सेवेंटी फाइव। सोचिए आप अगर उस लेवल पे कुछ क्वांटिटी का शेयर अगर आपने परचेस करके रखता, आज के डेट में कितना फायदा होता। कुछ महीने के भीतर आप सोचिए ना, आपको ऑलमोस्ट यहाँ पे थर्टी परसेंट के आसपास प्रॉफिट मिल जाता। ये देखिए थर्टी टू परसेंट की प्रॉफिट है ना, वो कम थोड़ी ना है कि एक डेढ़ महीने पे थर्टी टू परसेंट की प्रॉफिट। जिस वजह से मैं बार बार बोलता हूँ कि देखिए आज की डेट में देखिए ये जो ब्रोकरेज है इनके द्वारा देखिए जेएम फाइनेंशियल, ये देखिए टॉपिक को कवर किया, साथ में ये कहा कि बाई करने के लिए एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ पे यहाँ पे बाई मेंशन किया। ये देखिए किधर गया किधर गया, ये देखिए बाई रेटिंग, बाई रेटिंग दिया, 109 का टारगेट दिया। अब देखिए 109 का टारगेट कोई बहुत बड़ा टारगेट नहीं है, शॉर्ट टर्म बेसिस पे कभी भी अचीव हो सकता है, अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा कल भी अचीव हो सकता है। एक और मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए एक और यहाँ पे, अरे बहुत छोटे अक्षर में लिखा हुआ है, थोड़ा ध्यान से देखिए। प्रभुदास लीलाधर की तरफ से NHPC को कवर किया, बाई करने का रेटिंग दिया। ध्यान से देखिए यहाँ पे मैं जूम नहीं कर पा रहा हूँ एक्चुअली। 116 का टारगेट दिया, 116 की, मतलब इसका जो ऑल टाइम हाई है उसके भी ऊपर, और ये भी अचीव हो जाएगा। एक बार शेयर में 110 का लेवल जैसे ही ब्रेक होगा ना, आराम से अचीव हो जाएगा। अब दोस्तों देखिए कल रात की जो NHPC वाली वीडियो साढ़े नौ वाली आपने देखा होगा शायद, वहाँ पे मैं आपको कहा था बार बार कि देखिए सेल मत, कुछ भी हो जाए सेल मत करना, है कि नहीं। ये देखिए ये कल का न्यूज़ था कि NHPC float EPC tender for 200 megawatt solar project. अब देखिए इसका भी एक बहुत बड़ा इंपैक्ट देखने को मिला। और मज़ेदार बात यह है कि आज की डेट में जो तेज़ी था वो तो था, बट कल भी दोस्तों शेयर में एक अच्छा खासा शुरुआत हो सकता है, शुरुआत हो सकती है। उसके बाद क्या होगा वो तो किसी को नहीं मालूम, मार्केट की सेंटीमेंट को बहुत कुछ ट्रिगर करेगा, क्योंकि बाइंग साइड में ऑलरेडी एम ऑर्डर लग चुका है 3 लाख से ज़्यादा क्वांटिटी का शेयर। और उससे भी अच्छी बात यह है कि आज तो एक तो वॉल्यूम बहुत ज़्यादा हाई था, 20 करोड़ से ज़्यादा शेयर ट्रेड हुआ, अक्सर ऐसा ऐसा देखने को नहीं मिलता। और जिसमें डिलीवरेबल परसेंटेज आप देख लीजिए, खुद देख लीजिए 37.03%, मतलब इसके पहले हमने देखा था कि लो वॉल्यूम पे इसके अंदर डिलीवरी होता था 19 परसेंट, बीस परसेंट, मैक्सिमम बाईस परसेंट, तेईस परसेंट। आज की डेट पे इतना हाई वॉल्यूम होने के बाद भी डिलीवरी कितना हो रहा है, 37%। तो मतलब इसका सीधा सीधा संकेत यह है कि बड़े इन्वेस्टर्स जो है ना खूब माल उठा रहा है, बड़े इन्वेस्टर इस टाइप की शेयर में खूब माल उठा रहा है। उसके बाद एक और चीज़ आप देख लीजिए, जैसे कि वीडियो की थंबनेल पे मैं मेंशन किया उनतीस तारीख याद रखने के लिए, तो बेसिकली SJVN के लिए SJVN का उनतीस तारीख को रिजल्ट आउट होगा और शेयर होल्डर के लिए मैं बोलूँगा बहुत अच्छी अपडेट है कि इस बार SJVN जो है अपने शेयर होल्डर के लिए डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट करेगा। ध्यान से देखिए, फाइनेंशियल रिजल्ट डिविडेंड यहाँ पे देगा आपको उनतीस तारीख को 29 मई 2024 को। और आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा दोस्तों चैनल के साथ जुड़े रहिए। इसके पहले जैसे कि आपको लास्ट डे IRFC किया, उसके पहले NHPC की, बेल की रिजल्ट अपडेट दे दिया था, सेम आपको दे दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों सारे जितने भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स था कवर कर लिया। और देखिए जिस वजह से आपको मैं क्यों बार बार आपको बोलता हूँ कि देखिए P is equal to P is equal to P, अगर कोई अच्छे शेयर फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग शेयर मिले ना, वहाँ पे पेशेंस दिखाइए। बस कुछ महीने की बात है, कुछ महीने की बात है, आप अगर पेशेंस थोड़ा दिखाएंगे बदले में आपको भी मार्केट प्रॉफिट देगा और प्रॉफिट देगा तभी जाके पैसा बनेगा। ये बहुत ही सिंपल बट बहुत ही फायदेमंद फॉर्मूला है। बार बार आपको बोलता गया, अब देखिए सुनना ना सुनना वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, मैं तो बस आपको गाइड कर सकता हूँ, है ना। अब चलिए दोस्तों मैं आपको सीधा टेक्निकल चैप्टर को लेकर चलता हूँ, वहाँ पे जाके थोड़ा सा डिटेल में बात करेंगे कि कहाँ पे आपको एंट्री लेना चाहिए, क्या अभी सपोर्ट लेवल है, कहाँ पे रेजिस्टेंस है। तो दोस्तों अभी आपके सामने मैं ओपन कर लिया NHPC की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न। शुरुआत करेंगे एनालिसिस, बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज वीडियो को लाइक करना और प्लीज दोस्तों चैनल के साथ जुड़े जरूर रहना। ओके, तो फिलहाल देखिए आर एस इंडेक्स देखिए अभी स्ट्रॉन्ग जोन पे है, तो मतलब इसमें अभी बहुत बचे हैं ऊपर मूवमेंट, because अभी ओवरबॉट पे नहीं है। अब ध्यान से देखिए, आज से लगभग जस्ट कुछ दिन पहले, मतलब वही डेढ़ हफ्ता पहले आप पहुंच जाइए, शेयर जो है यहाँ पे आया था, ध्यान देनी, ध्यान दीजिए यहाँ पे आया था, सस्टेन नहीं कर पाया था, नीचे आके बार बार क्लोजिंग दिया था, रिजेक्ट हुआ था। अब जो प्रीवियस रेजिस्टेंस लेवल को इमीडिएटली आज ब्रेक किया, फुल सेकंड आप वहाँ पे स्टेबल था, अब देखिए वहाँ पे ही बन जाएगा एक अच्छा सपोर्ट। अब बात यह कि ऊपर कहाँ तक जाएगा। लास्ट टाइम हमने देखा था फरवरी की फर्स्ट वीक में, ध्यान से देखिए ये फरवरी हो गया, फरवरी की फर्स्ट वीक में शेयर अपना ऑल टाइम हाई टच किया था 112 पे। तो इमीडिएट मैं बोलूँगा शॉर्ट टर्म बेसिस पे, शॉर्ट टर्म में मतलब कुछ हफ्तों के अंदर शेयर का जो टारगेट रहेगा 110, और शेयर अगर 110 के ऊपर पहुंच गया या स्टेबल हो गया, उस केस में आप पकड़ लीजिए कि जो फोर्थ जून रिजल्ट है इलेक्शन की, तब तक तो देखिए शेयर डेढ़ सौ तक आसपास पहुंच जाएगा, डेढ़ सौ के आसपास पहुंच जाएगा, आराम से पहुंच जाएगा, क्योंकि उसमें वो पोटेंशियल है। और दूसरी बात ये भी है कि देखिए अभी जो रिजल्ट आउट हुआ वो तो आपके मार्च क्वार्टर का, और सबसे बेस्ट रिजल्ट होता है NHPC का, खास करके क्वार्टर वन पे क्वार्टर टू में, आप चाहे तो हिस्ट्री उठा के देख सकते हो, ठीक है। तो NHPC के लिए मैं बोलूँगा अगर आपको इन्वेस्ट करना है कि कल अगर आपको फर्स्ट हाफ में, मेरे बात को ध्यान से सुना, अगर आपको कल फर्स्ट हाफ में NHPC की शेयर हंड्रेड प्लस में स्टेबल लग रहा है तभी जाके इन्वेस्ट कीजिए लॉन्ग टर्म के लिए। बार बार बोलता हूँ कि आप शॉर्ट टर्म बेसिस में आपको कभी मैं प्रेफर नहीं करता हूँ इन्वेस्ट करना, तो लॉन्ग टर्म में कीजिए। बाकी SJVN की बात करें, SJVN के अंदर भी आज एक बहुत अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिला, 140 की जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस उसको ब्रेक करके शेयर ऊपर पहुंच गया। तो लास्ट टाइम हमने देखा था शेयर अपना ऑल टाइम हाई को टच किया था ऑलमोस्ट 170 के आसपास, है ना। आज की रेट पे लगभग एक डिसेंट टाइप की नीचे मतलब डिस्काउंटेड वैल्यूएशन आपको मिल रहा है। तो इमीडिएट जो रेजिस्टेंस है आपके SJVN के लिए डेढ़ सौ, नीचे की तरफ जो सपोर्ट है वह है 140, because इसके पहले क्या मिला था, रेजिस्टेंस मिला था 140 पे और डेढ़ सौ इमीडिएट आज भी हमने देखा था रेजिस्टेंस मिला, है ना। तो SJVN के अंदर देखिए दो एंट्री पॉइंट होगा आपका, एक शेयर अगर नीचे गिरते गिरते 140 पहुंच गया बाई कीजिए, और अगर आपको शेयर कल डेढ़ सौ प्लस में स्टेबल नज़र आता है तो ज़रूर जाइए। बट बोथ सिनारियो पे, मतलब चाहे SJVN की बात करें, NHPC की बात करें, दोनों ही केस में मैं बोलूँगा आपको थोड़ा पेशेंस दिखाना पड़ेगा। मैं बार बार बोलता हूँ कि देखिए पेशेंस रखिए, पेशेंस रखिए। जो भी मैं आपको बोलता हूँ मेरे खुद की नॉलेज, खुद के एक्सपीरियंस के ऊपर बेस करके, क्योंकि आज की डेट में जो छोटा मोटा गिरावट होता है ना कभी कभार मार्केट में, वो कुछ भी नहीं है। मैं लॉकडाउन को झेल चुका हूँ और लॉकडाउन पे क्या हो रहा है, मतलब क्या होता था उस टाइम पे, जो पुराने इन्वेस्टर्स उन, उनको ही मालूम था और किसी को उस टाइम मतलब आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। जिस वजह से मैं बार बार बोलता हूँ अच्छी कंपनी है तो पेशेंस रखें और कुछ नहीं चाहिए। बाकी दोस्तों कोई भी आपका डाउट्स वगैरह कमेंट करके क्लियर करना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे। वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। टेक केयर, बाय बाय, जय।